अनुशासन का पाठ पढ़ाने वाली भाजपा पार्टी के कार्यकर्ताओं ने आज खुद ही अनुशासनहीनता कर डाली। अपने नेता को माला पहनाने की ऐसी क्या होड़ लगी कि एयरपोर्ट के सामने एक बाग को ही उजाड़ दिया। आपको बता दें कि सोमवार को भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष बनने के बाद सीपी जोशी पहली बार Udaipur पहुंचे। एयरपोर्ट पर जोशी का गर्मजोशी से स्वागत हुआ। इस बीच पदाधिकारी व कार्यकर्ता अपना कर्तव्य ही भूल गए। धक्का मुक्की और आपाधापी में बाग के अंदर कई पेड़ पौधे धराशाही हो गए। पार्टी के दुपट्टे तक पैरों में रौंद दिए गए। फूलों की माला पहनाने के चक्कर में पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं को ये भी याद नहीं रहा कि वो पेड़ पौधों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। पेड़ हमारी जान है और हमारी शान है। पेड़ पौधों और हरियाली ही हमारी पहचान है। फिर इस तरह की अनुशासनहीनता की भरपाई कैसे हो पाएगी? कौन इन पेड़ों की जिंदगी को फिर से रोशन करेगा? प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी, अगर ये खबर आप तक पहुंचे तो कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को ये जरूर दिशा निर्देश दीजिए कि इस तरह की अनुशासनहीनता फिर दोबारा न हो। और हाँ, एक दिन मेवाड़ के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं को आपके प्रदेशाध्यक्ष बनने की खुशी में पौधारोपण करवाकर इसकी भरपाई जरूर करवाइएगा।